आपका स्वागत है। जैसा कि मैंने पिछली बार एक जंगल में चुनाव पोएम जो है करके कुछ पार्ट उसका लास्ट का था, हालाँकि वो वो आपके सामने पेश किया था। एक्चुअली ये पोएम मैंने लिखी तो बहुत पहले से लिख रहा था, क्योंकि मैं पॉलिटिकली चीज़ों को देखकर, लेकिन चुनाव से पहले मेरी कोशिश थी कि मैं इसको पब्लिश करा पाऊँ, लेकिन आपको पता ही है कि अगर आप कुछ पॉलिटिकल ऐसा सटायर या व्यंग्यात्मक लिखते हैं तो उसको बहुत जल्दी पब्लिशर मिलते नहीं हैं। और कुछ मेरे नॉन टू थे, उन्होंने मना किया, कुछ लाइनें हटाने की बात की तो मैंने मना कर दिया था। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसको यूट्यूब पे ही जितने भी होते हैं मैं उसको करूं, बाद में पब्लिश कराऊंगा। मैं ऐसा नहीं है नहीं कराऊंगा, कराऊंगा। तो अभी मैंने सोचा है कि इसके पार्ट वन से शुरुआत करके, क्योंकि कई बार एडिटिंग में काफ़ी दिक्कत भी आ रही है, तो मैं एक बार उसको करके रिव्यू वगैरह देखूंगा और उसके अकॉर्डिंग मैं इस पोएम को आगे एडिट करके फाइनली पब्लिश कराऊंगा। तो अभी आपके सामने ये जंगल में चुनाव, इसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं। मैंने कहा ना कि जैसे पिछली बार मैंने बताया था कि इसमें बंदर है, गेंडा है, है ना, रीछ है, भालू है, बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं। और आपसे आपसे रिक्वेस्ट भी की थी कि आप जो कैरेक्टर्स को लगता है आपको कि पहचान पे, हालांकि मैंने पिछली कविता जो जंगल में चुनाव दी तो कुछ साथियों का कॉल आया, उन्होंने कहा कि आपने जैसे कि कुछ ज़्यादा इसमें बंदर है या और भी कई चीज़ों की वो की है, लेकिन आप ओवरऑल, क्योंकि ये एक स्टोरी टाइप की पोएम है जो कई कई चरणों से गुजरता है इसके अंदर। जैसे पहले जंगल राज है, उसमें बब्बर शेर हैं, फिर उसके बाद बंदर राज आता है, फिर उसके बाद फिर सत्ता परिवर्तन, तो इस तरीके से कई है, इसलिए काफ़ी लंबी, लगभग डेढ़ सौ, एक सौ अस्सी, नब्बे पेजेस की कविता है। लेकिन इसको पढ़ के बहुत मतलब एक रिदम के साथ है, लय के साथ है, ए बी ए बी जो इसका एक जो है राइम है, तो जो भी है मतलब तुकबंदी है। वैसे यूं कहे पूरा ओवरऑल तो अभी मैं नहीं कह पाऊंगा। तो देखते हैं आगे हम इसको शुरुआत करते हैं। आज मैंने कोशिश की है कि पहले के ही अध्याय से बिल्कुल फर्स्ट, इसमें कई अध्याय मैंने बना रखे हैं तो उससे मैं करता हूं, तो देखता हूं कि ओवरऑल कैसा रिस्पॉन्स कैसा रहता है। तो उम्मीद है आप सभी इस वीडियो को देखेंगे, इसे और भी साथियों तक भी पहुंचाने की कोशिश करेंगे और कुछ चीज़ों को मैं बीच-बीच में एक्सप्लेन भी करूंगा। तो दिल में सबके आग लगी थी, जंगल राज पे दाग लगा था, बब्बर शेर दरबारियों संग थे, जयकारे का राग लगा था। सभी जानवर भाग रहे थे, बचाओ बचाओ सब कराह रहे थे, राजा जी थे शयन कक्ष, शयन कक्ष में अय्याशी ही चाह रहे थे। अराजकता का माहौल बना था, सबका खून खौल रहा था, बंदर को सर्वे करना था, डाल डाल पे डोल रहा था। जंगल राज में सभी दुखी थे, पर मस्ती में दरबारी गण थे, चीख पुकार केवल गूंज रही थी, विचलित धरती अंबर और गगन थे।
जैसे अभी ये राजतंत्र की पिक्चराइजेशन की गई है कि दरबारी सब मस्ती में सब जयकारे की रा, राग लगी होती है, हाँ में हाँ मिलाते हैं, वही उनकी नौकरी होती है। बंदर काफी दुखी हुआ, सभी सोए जानवरों को जगाया, जंगल राज की इज्जत खतरे में इन, इस, इसमें सबका तिरस्कार बताया, है ना। जंगल राज में अब इसको खत्म करने के लिए एक बहुत ही माहौल के लिए बंदर अब आगे आया है और सबको कह रहा है कि नहीं, ये जंगल राज बिल्कुल गलत है। जंगल में है साधन भरपूर, बस केवल न्यायोचित बंटवारा हो, संसाधनों की असमानता खत्म हो, सह अस्तित्व की विचारधारा हो। यानी कि बंदर बहुत लंबी लंबी बातें अभी कह रहा है, कह रहा है कि जो है न्यायोचित बंटवारा, है ना, एक न्याय संगत न्यायोचित बंटवारा, सबके समान इनकम, जो कहते हैं ना कि एक डॉक्टर है तो उसको डॉक्टर के हिसाब से, और लेकिन आय की असमानता भी बहुत ज्यादा ना हो, तो इस तरह की वो बातें करता है ताकि जंगल के सभी जानवर खुश हो जाएं। तो संसाधनों की असमानता खत्म हो, सह अस्तित्व की विचारधारा हो, यानी कि सभी मिलकर साथ रहे। बंदर बोला जंगल राज है फिर भी इंसानों से बदतर, इंसान हम सब में हमसे अच्छे हो रहे, लोकतंत्र है कितना बेहतर। यानी कि लोकतंत्र की मुहिम छेड़ता है वो, और वो बता रहा है कि इंसानों का जो है वो काफी अच्छा है। यहाँ पे अब जंगल राज और इंसानों में कंपैरिजन है। हालांकि कहा ना कैरेक्टर्स को आप पढ़ेंगे देखेंगे, इंसान हमेशा भूखा होता आपस में लड़ जाता है, जानवर बेशक भूखा रह ले भाइयों को नहीं खाता है। अब यहाँ पे ना इंसान और मानवता में भी जो कमियां हैं उसको भी उजागर करने की कोशिश की है, और कहा ना कि एक व्यंग्यात्मक शैली है तो आप इसको समझने की कोशिश करेंगे। जंगल में अब आग लगी है बब्बर शेर को चिंता क्या, अगर होता लोकतंत्र तो जीवन ढूंढती चिता क्या। अब वो कहता है कि जीवन ढूंढती चिता क्या, बंगल अगर जंगल में आग लगी है एक तरफ, हर कोई तराही तराही मचा रहा है, फिर भी किसी को चिंता नहीं है। यानी कि एक तरह की राजतंत्र और अभी के लोकतंत्र दोनों को पिक्चराइज करने की कोशिश की गई है। इंसान देख तो कितना, इंसान देखो कितना लालची, फिर भी स्वतंत्र मंडराता है, एक दिन लड़ लेता है ढंग से, अगले दिन गले मिल जाता है, है ना। इंसानों की बात हुई है कि किस तरीके से इंसानियत रहती है, एक दिन लड़ते हैं फिर मिलते हैं, इस तरह की बातें हैं। चाहे कोई हो कितना भी ताकतवर, चाहे कोई बड़े रसूख वाला, कानून सभी के लिए एक जैसा, कोई राजा नहीं बंदूक वाला, है ना। कहते हैं कि कानून सब एक जैसा होता है, कोई राजा नहीं होता है उसमें सब, यानी कि लोकतंत्र की यहाँ अच्छाइयां बताई है। लोकतंत्र होगा जब अपना अपना भी संविधान होगा, बब्बर शेर से छुट्टी होगी, ऐसा अपना विधान होगा। मैंने कहा ना अभी राजतंत्र की बात हो रही है, और रा, राजतंत्र और एक तरह से लोकतंत्र भी राजतंत्र का रूप ले लेता है कई बार, है ना। तो उस चीज को राजतंत्र का विरोध करेंगे, बब्बर शेर को झुकना होगा, जानवरों की सुरक्षा खतरे में, निरंकुश सत्ता को रुकना होगा। जंगल में भी लोकतंत्र हो, जंगल राज का विरोध होगा, बब्बर शेर का सिंहासन डोलेगा, दरबारियों का प्रतिरोध होगा, है ना। बंदर जो है सभी जानवरों को लोकतंत्र के लिए प्रेरित कर रहा है, ऐसी सत्ता लाने की बात कर रहा है जहां पे ये जंगल राज खत्म हो जाए, है ना। अभी से आप जंगल राज को लोकतंत्र भी कह सकते हैं, जिसका एक ऐसा जंगल राज जहां पे कहने के लिए लोकतंत्र हुआ, लेकिन अभी भी सब कुछ राजतंत्र जैसा ही है, वही राजाओं महाराजाओं की जो है पीढ़ी आने लग रही है, सब कुछ है। तो इस चीज का वो विरोध करता हुआ आगे बढ़ रहा है। जैसे ही ये खबर दरबारियों तक पहुंची, बंदर को झट से बुलवाया, अच्छी खासी मरम्मत की उसकी, उसके ही साथियों से उसको धुलवाया। जैसा होता है जब भी कोई विरोध करने की कोशिश करता है, मार पिटाई करके उसको भेज दिया जाता है। तो यही हालत हुआ है कि दरबारियों को जैसे खबर पहुंची तो कहते हैं बंदर को झट से बुलवाया, अच्छी खासी उसकी मरम्मत की, उसके ही साथियों से उसको धुलवाया। हड्डियां जब दर्द से कत्थक करती, आंदोलन का भूत तभी शांत हुआ। दरबारियों से मिले घाव का, अपमान का घाव गहरा हुआ, जब भी एकांत हुआ। अब ये ज्यादातर आप आंदोलन में बहुत कम ही आंदोलन के पिक्चर आपके सामने नजर आते हैं। बहुत ऐसे आंदोलनकारी हैं जो आंदोलन करते हैं, अंत में उनकी जुबान बदा, दबा दी जाती है। तो ये सब चीजें हैं। यहाँ पे बंदर का एक पार्ट अभी खत्म हुआ है यहाँ पे कि बंदर की अच्छी भली धुलाई हो गई है और वो बेचारा फिर से शांति से बैठ गया है। बंदर अंदर से टूट गया था, खुशी का कोई एहसास नहीं, लोकतंत्र लाने की जिद थी, दिल की धड़कन थी पर सांस नहीं। अच्छी यादों को याद किया अब जब मदारी संग वह रहता था, खोने को कुछ था नहीं पर सुख के सागर में बहता था। अब यहाँ एक नया कैरेक्टर आया है मदारी, है ना। मैं इस पोएम में कोशिश कर रहा हूँ कि जो सभी कैरेक्टर्स को सही सही पहचान पाएंगे तो मैं हो सकता है कोई गिफ्ट वाउचर या कुछ भी करने की कोशिश करूं। अभी मैंने कोई प्लान किया नहीं है, लेकिन ऐसा है क्योंकि मैंने बहुत सारे कैरेक्टर को अलग-अलग तरीके से इसमें लाने की कोशिश की है। तो अब बंदर कभी भी एक लाइफ का पहलू भी है, इसमें जीवन लाइफ वैल्यूज है। जब हम किसी चीज़ से हतोत्साहित होते हैं तो हमें कोशिश करनी चाहिए अपनी अच्छी यादों को याद करके अपने आप को एनर्जाइज करने की। तो वही काम अब बंदर कर रहा है और वो कह रहा है कि वो मदारी संग जब वो रहता था, खोने को तो खोने को कुछ था नहीं पर सुख के सागर में बहता था। मदारी संग लंबा मदारी संग लंबा वक्त बीता था, दर दर की ठोकरें खाई थी, हनुमान बन राम की सेवा की थी, राम भजन भी बजाई थी। अब यहाँ पे क्या है कि वो पहले की जिंदगी को याद कर रहा है जिसमें वो मदारी के संग रहता था और बंदर को जो रोल मिलता था हनुमान का, और वो उसके साथ करके मदारी का खेल दिखाया करता था। मदारी का जीवन अच्छा भला था, मौसम के अनुसार ही गाता था। बंदर से जब लोग उब जाते, रीछ लाकर उनका मन बहलाता था। यानी कि जो मदारी था उसका टीम था, उसमें बंदर थे, रीछ थे, ये दोनों आपस में जानवरों का जो लोकतंत्र यानी कि लोगों के जीवन में वो चीजों को बता रहे, एक अपना खेल दिखाकर काफी मजे करता था और जो भी कमाई होती थी छोटी में, यानी कि एक सामान्य गरीब की जिंदगी वो जीता था।
मदारी का अच्छा टीम वर्क था, मिल बांट कर अक्सर खाता था। बंदर व रीछ दोनों राजी रहते, इन्हें देता वही जो इन्हें भाता था। और मदारी बहुत ही अच्छा था, ये रीछ और बंदर दोनों का बहुत ख्याल रखता था, जो उसको अच्छा लगता था देता था। कहा ना पोएट्री के फॉर्म में लिखा, आप कहानी को बहुत अच्छी तरह जोड़ पाएंगे। रीछ बहुत ही शातिर चोर था, दिन दहाड़े आंखों में धूल झोंक पाता था। मदारी संग बंदर नाच दिखलाता, रीछ जनता की पॉकेट ही मार जाता था। यानी कि सभी कैरेक्टर अपने अपने आप में, यहाँ पे रीछ के बारे में बताया कि वो बहुत ही शातिर था और वो साथ ही साथ वो पॉकेट भी मार जाता, यानी कि कमाई का अच्छा जरिया था। बंदर व रीछ अच्छे दोस्त थे, मदारी बस था उनकी मजबूरी। मदारी ही लोगों में भक्ति भाव जगाता, धार्मिक विजन ही थी भीड़ की दूरी, है ना। अब धार्मिक विजन थी, लोग जैसे कहते हैं ना, जिन चीजों को खुश हो वही वो करके दिखाता था और अच्छा अच्छा मतलब अच्छी इनकम हो जाती थी। समय समय पर भगवान बदलता पर प्रभु राम देते थे चंदा अपार, हार कर भी वह हार पहनता, बिन पतवार के होती नैया पार, है ना। जब भी यानी कि हनुमान वाला ये जो अलग अलग रोल करते थे ये, लेकिन जब ये हनुमान और राम की ऐसे करके दिखाते थे तो बहुत अच्छे पैसे लोग जो देते हैं वो मिल जाता था। जनता बहुत ही भावुक होती, भूल गई फिरंगियों की दहशत, अवध की धरती लाल हुई जब मानवता कई बार हुई शत विशत, है ना। यहाँ पे ये आयरनिकल लाइन है कि जनता बहुत ही भावुक होती, ये जनता की खासियत है, भावुक होती, भूल गई फिरंगियों की दहशत, है ना, विदेशियों की जो है उनकी दहशत भूल गई वो। और अवध की धरती लाल हुई जब मानवता कई बार हुई शत विशत, है ना। मानवता यानी कि कई बार शमशार हो जाती है, तो अवध की धरती ऐसे लाल हुई थी। आप इसको जोड़ के समझने की कोशिश कीजिए। जब सबका राम ही मालिक है तब क्यों इंसान इंसान में भेद हो जाता है। जहां गरीब जनता को न्याय नहीं मिलता वहीं अमीर के लिए संविधान में छेद हो जाता है। अब यहाँ पे थोड़ी आयरनी है कि देखा जाए आम आदमी की जिंदगी है कि अमीरों के लिए तो संविधान में भी बदलाव हो जाएगा, लेकिन गरीबों के लिए कोई कुछ नहीं होता है, है ना। किसी को बार बार पैरोल मिल जाए कोई दिक्कत नहीं है, और आम आदमी के उसके लिए कई बार कानून और व्यवस्था बनाई जाती है। मदारी जनता की नब्ज से वाकिफ था, जनता के बीच में ही उसने काम किया, राम नाम की धूम मची थी, राम मंदिर को सबका पैगाम दिया। मदारी बहुत ही अच्छा वक्ता था, प्रभु राम का बेटा बन गया, प्रभु राम को घर आवंटित करते करते जनसाधारण का नेता बन गया। अब यहाँ पे मदारी का कैरेक्टर कैसे ऊपर निकल कर आया है, क्योंकि मदारी बहुत ही अच्छा वक्ता था, बार बार अच्छी बातें करता था और जैसे जैसे करके लोगों के बीच में क्योंकि ज्यादा रहता था, हर जगह वो अपना वो मदारी का खेल दिखाता था, तो इस तरीके से वो जनसाधारण का नेता बन गया और प्रभु राम का बेटा बन गया। कहा ना अच्छा वक्ता था, मदारी बहुत ही अच्छा वक्ता था, प्रभु राम का बेटा बन गया, प्रभु राम को घर आवंटित करते करते जनसाधारण का नेता बन गया। कहा ना कि पहले उसने अवध की धरती को देखा, वहां पे उसने देखा, फिर उसके मुद्दे उठाए और धीरे धीरे वो नेता बन गया।
पर प्रभु राम की जय जयकार हुई, मदारी की शक्ति बढ़ गई अपरंपार, प्रभु राम की जय जयकार, धार्मिक सत्ता होगी बारंबार। अब ये एक मॉडल, धार्मिक मॉडल निकल कर आया है ना, और वो इसमें यह आया कि भगवान की भक्ति करके आसानी से सत्ता को हासिल किया जा सकता है। वैसे देखा जाए तो अलग अलग देशों में भारत ही अकेला नहीं है, पूरे वर्ल्ड में कोई ऐसा देश नहीं है जिसमें मेजोरिटिज्म की, जो मेजोरिटेरियन की गवर्नमेंट बनाने के लिए ऐसे ऐसे मुद्दे उठाए ना जाते हों। और धर्म सबसे सस्ता टूल माना जाता है सत्ता परिवर्तन का, जिसमें पैसे भी कम खर्च होते हैं, चुनाव प्रचार में भी पैसे कम खर्च होते हैं और बहुत जल्दी पॉपुलैरिटी मिल जाती है। तो यही काम मदारी के संग संग हुआ और वो बहुत जल्दी अच्छा नेता बन गया। मदारी के नेता बनते ही सड़क पे ही सरकारी आवास बना, बंदर कल था जो स्टार प्रचारक सोनी सरकारी पिंजरे का दास बना। अब यहाँ पे देखिए आयरनी है फिर से कि बेशक बंदर तो मदारी के संग घूमता फिरता था, अब वहां पे जैसे उसको मदारी की लाइफ सेट हो गई, इधर बंदर बेचारा अनस्टेबल हो गया, क्योंकि उसको मजा नहीं आ रहा था, क्योंकि अब वो सरकारी पिंजरे का दास बन गया। रीछ बंदर का परम मित्र था, उसके साथ हाथ की सफाई के सभी थे कायल, अब वो भी बन गए सरकारी व्यापारी जो वैश्याओं के चरणों के थे पायल। अब रीछ क्या था बेचारा, वो बंदर का था परम मित्र, उसके हाथ की सफाई के थे सभी कायल, यानी कि दिमाग इतना शातिर था, कहीं से भी कैसे पैसे भी बना लेता था। लेकिन वो क्या हुआ, अब वो भी सरकारी व्यापारी बना, है ना, जो वैश्याओं के चरणों के थे पायल। यानी कि जब सत्ता में कोई वैसे अपना करीबी आ जाता है तो कई बार छोटे मोटे लोग भी बहुत ऊपर उठ जाते हैं। तो वही चीज को यहाँ बताने की कोशिश की है। राम नाम था रोजी रोटी, राम नाम से प्रसिद्ध हुआ, मदारी संग जीवन व्यापन करके बंदर अब बन गया था गिद्ध, है ना। यहाँ पे देखिए, राम नाम था रोजी रोटी, राम नाम से हुआ प्रसिद्ध, राम नाम से ही प्रसिद्ध हुआ। मदारी संग जीवन यापन करके बंदर अब बन गया था गिद्ध। बंदर ने आजीवन संघर्ष किया था, मदारी के जूठन से किया गुजारा, बंदर को बार बार रूठना पड़ता तब भी उसे अच्छा सा मिलता चारा। वक्त के साथ चलना सीखा था, सफलता असफलता का स्वाद चखा, अच्छी यादों से उसे ऊर्जा मिलती पर कड़वा अनुभव भी याद रखा। सफलता एक बार में हासिल नहीं होती, लगातार प्रयास करना पड़ता है। किस्मत को कोसना कायरों का काम, बहादुरों को तो किस्मत से भी लड़ना पड़ता है। इसमें कहा ना, बीच बीच में मैंने कुछ मोटिवेशनल लाइनें डालने की कोशिश की है। अब बंदर इन चीजों को याद कर रहा है कि अब क्या करें, एक तो मदारी उधर हो गया और वो उसकी काम धंधा तो अब अलग, लेकिन ये जरूर है खाने पीने में कोई कमी नहीं है। जीत के लिए अच्छी योजना जरूरी है। मदारी की व्यवहारिकता वो मानवता ने उसे मात दी। सत्ता पाने में तो सफल हुआ था पर उसे अपनों ने ही घात दी। मदारी वैसे तो राम भक्त था, जहां मंदिर दिखे वहीं बस जाता था। बंदर व रीछ थे मौसमी मौका परस्त, जो मदारी की महिमा पे रस पाता था। अब यहाँ पे बंदर और रीछ की दो चीजों की बताई कि ये दोनों तो मौका परस्त थे और जो आसानी से इनकी मदारी की महिमा पे रस पाता था, यानी कि मिलता था।
मदारी की भक्ति रंग लाई थी, प्रभु राम की थी कृपा अपार। मदारी के अग्रज सत्तासीन हुए थे, पर मदारी का त्याग था अपरंपार। अब यहाँ आपको ये समझने की ज़रूरत है कि जिस आंदोलन को मदारी ने अभी अवध की धरती से ऐसे वैसे करके चालू किया, उसमें मदारी के अग्रज सत्तासीन हुए थे, यानी कि अग्रज यानी कि बड़े भाई होते हैं। तो एक तरीके से पॉलिटिकली सटायर है, यहाँ समझना है, पर मदारी का त्याग था परंपार। लेकिन मदारी ने जो घर घर घूमकर गली गली में भटक भटक कर जो उसने अपनी चीजों को एक तरह से मुहिम दिया, है ना, धर्म का सहारा लिया और उस तरीके से सत्ता हासिल हुई थी। लेकिन सत्ता पे काबिज कौन हुआ था? मदारी के अग्रज। बहुत ज्यादा संघर्ष हुआ था, मदारी ने देखी थी दुनिया, विपक्ष सरकार को ऐसे पीट रहे थे जैसे रुई को पीटता है दुनिया। अब वहाँ पे भी मदारी के लिए रास्ता ही आसान नहीं था। विपक्ष सत्ता को ऐसे पीट रहे थे जैसे रुई को पीटता है दुनिया, जैसे रुई को दुनिया पीट पीट के कर देता है, तो वो हालत थी। ये बताने की कोशिश की है। मदारी की सत्ता का विरोध बहुत था, बार बार उठते थे प्रश्न गंभीर, सरकार चलाना आसान नहीं था, कहीं पुजारी थे तो कहीं थे पीर। अब यहाँ पे बहुत ही चीजें हैं, कहीं पुजारी थे तो कहीं पीर थे, सबको बैलेंस कैसे करता मदारी, तो ये बहुत ही मतलब उसका विरोध होता था, इसलिए मदारी सत्ता में नहीं आ पाया। मदारी संग अग्रज असफल हुए थे, लोकतंत्र कई बार लहू लुहान हुआ, विपक्ष बना था डाकुओं का डेरा, संसद न चलने देना ही शान हुआ। अब फिर ये पॉलिटिकली सटायर है, उन लोगों पे यहाँ पे कटाक्ष है जो कि संसद को चलने नहीं देते, है ना। तो यहाँ कहा कि मदारी संग अग्रज असफल हुए थे, मदारी के साथ जो उसकी सत्ता थी वो असफल हुए थे। लोकतंत्र कई बार लहू लुहान हुआ, लोकतंत्र कई बार लहू लुहान हुआ, विपक्ष बना था डाकुओं का डेरा, विपक्ष में बिल्कुल सारे कहते हैं ना, आज भी संसद को आप उठा के देखें तो पार्टियाँ उनकी बदलती है, टोपियाँ बदलती है, लोग वही रह जाते हैं। संसद न चल, चलने देना ही शान हुआ। मदारी के नेतृत्व पे प्रश्न उठते थे जैसे मदारी नेता नहीं हो कोई धर्म गुरु, राजनीति में आगे बढ़ता कैसे, उसका अंत वहीं जहाँ से वह था शुरू। अब कहा ना कि जिस जगह पे इस तरह की बातें हो रही थी बार बार, वहाँ कैसे वो सत्ता में आता, तो इसलिए उसकी सत्ता वहीं पे खत्म हो गई जहाँ पे शुरू। राजनीति में वह कामयाब भी होता पर भावनाओं में बहकर फंस जाता था, फूल बनने से पहले का मंजर कीचड़ में अक्सर धंस जाता था, है ना। ये भी समझने का, राजनीति में वो कामयाब भी होता पर भावनाओं में बहकर फंस जाता था, क्योंकि मदारी थोड़ा सा इमोशनल था और हर बार वो ए, मतलब कीचड़ में धंस जाता। एक्चुअली आवाज हो रही है अब, तो मैं थोड़ा सा अब इसको एंड करूँगा। जहाँ स्वच्छता की कीमत ज्यादा, कीचड़ में खिलना आसान नहीं, राजनीति में सब कुछ जायज होता, कहीं सही कभी सही गलत है तो कभी गलत सही, यानी कि राजनीति की एक बात है कि वहाँ हर चीज जायज है, कोई कुछ भी नहीं कहता। मदारी संग जीवन बुरा नहीं था, दिल जीतने के लिए दिन रात किया, ऐसे कहाँ आजादी मिलती, झूठ बोलकर ही पीठ पे घात किया। बंदर जैसे सेवक के रहते मदारी को छोटी सत्ता की क्या दरकार, जिसकी सत्ता का कायल अखंड जंगल हो, वहाँ मदारी की क्यों ना हो सरकार।
बंदर ने महत्वाकांक्षा का बीज था बोया, बिन मौसम भी फल आने की थी दरकार। छोटे जंगल की सत्ता थी सपने से ओझल, अखंड जंगल में बनती थी सरकार। अब यहीं पे मैं इसको आज का एपिसोड यहीं खत्म करूंगा मैं।